मार्केट के बारे में और मार्केट के बारे में बात करें तो काफी कुछ जबरदस्त अपडेट निकल के आ रही है, जिसका इफेक्ट हमें मार्केट में देखने को मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, काफी बड़ी अपडेट्स निकल के आ रही है। सबसे पहले पॉइंट टू पॉइंट अगर हम बात करें तो आपको पता है जिस तरीके से मार्केट में एफ जो है वो सेलिंग कर रहा है, दूसरी तरफ भैया एक और अपडेट निकल के आ रही है और यहाँ फिर से जो मामला है वो मामला फिर से गर्म होता हुआ देखने को मिल रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से फिर से वहाँ एक बड़ा मामला, बड़ा खेल पलटता हुआ देखने को मिल रहा है। अब इसका इफेक्ट फिर से मार्केट के ऊपर देखने को मिलेगा। सबसे पहली चीज तो यह है कि भाई एफ आई एस की पोजीशन देख लो, एफ आई एस ने क्या किया है निफ्टी के ऊपर उनकी जो पोजीशन है, ठीक है, ये फ्राइडे को ये लोग स्ट्रॉन्ग बुलिश थे, ठीक है, ये बुलिश पोजीशन है, इनका जो व्यू है वो निफ्टी के ऊपर बुलिश है, banknifty के ऊपर वो मीडियम बियरिश है, ये चीज ध्यान रखना। निफ्टी के ऊपर वो स्ट्रॉन्ग बुलिश है, ठीक है। मिड कैप निफ्टी के ऊपर हम देखें तो वहाँ माइल्ड बियरिश होते हुए देखने को मिल रहा है और फिर निफ्टी के ऊपर अगर देखें तो माइल्ड बुलिश है। तो एक चीज यहाँ आप मार्क करो कि पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन में जिस तरीके से कंटिन्यूअसली सेलिंग देखने को मिल रही थी, उसमें बीच में भी एक बार ये लोग निफ्टी में स्ट्रॉन्ग बुलिश थे और उसके बाद रिटेलर को वहाँ से माल चिपकाया, रिटेलर को स्ट्रॉन्ग बुलिश करवाया और उसके बाद मार्केट को गिरवाया गया था। अब अभी निफ्टी के ऊपर ये लोग फिर से स्ट्रॉन्ग बुलिश होते हुए देखने को मिल रहा है। ऑप्शंस के बारे में बात करें तो कॉल ऑप्शंस में और पुट ऑप्शंस में इन लोगों ने हेजिंग करके रखी है, ऑलमोस्ट यहाँ इक्वल डाटा बनता हुआ देखने को मिल रहा है। मतलब यहाँ जो इनकी पोजीशन है वो ओवरऑल न्यूट्रल वॉलेटिलिटी क्रिएट करने के लिए रखी गई है। प्रोफेशनल ट्रेडर्स के बारे में बात करें तो इंडेक्स फ्यूचर पर वो लोग स्ट्रॉन्ग बियरिश है। क्या है स्ट्रॉन्ग बियरिश? मतलब इनको लगता है कि मार्केट और यहाँ से गिर सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ आप देख सकते हो कॉल ऑप्शंस में प्रोफेशनल्स ने, यहाँ प्रोफेशनल जो ट्रेडर्स है उन लोगों ने यहाँ माइल्ड बियरिश पोजीशन बनाई है। मतलब जो कॉल है, कॉल को सेल करके रखा है, मतलब सेलिंग करके रखी है, राइटिंग करके रखी है। इनको लगता है मार्केट यहाँ से नीचे जा सकता है। अब बात करते हैं रिटेलर्स की। रिटेलर्स भैया आप देख सकते हो अभी फिर से यहाँ स्ट्रॉन्ग बुलिश होते हुए देखने को मिला है। आपको पता है प्रीवियस, अ, जो सेशन था उसमें रिटेल जो था वो स्ट्रॉन्ग बियरिश था। क्या था? बियरिश, मतलब रिटेल को लगता था मार्केट गिरेगा और उसके बाद मार्केट गिरा भी, ठीक है।
अब यहाँ एक नीचे की साइड से मार्केट एक अच्छा खासा शूटअप किया है, ठीक है। अब आपने पता होगा पिछले आधे घंटे में 30 मिनट में जो खेल हुआ है ना, ठीक है, 30 मिनट में मतलब तीन बजे के आसपास वहाँ से एक रिबाउंड मारा है निफ्टी और banknifty. तो यहाँ रिटेल ने क्या किया है, रिटेल ने स्ट्रॉन्ग बुलिश पोजीशन बना के रखी है, ठीक है। पुट ऑप्शंस में देखिए तो यहाँ इन लोगों ने शॉर्टिंग करके रखे हैं, मतलब पुट्स जो है उसको शॉर्ट करी है, ठीक है। मतलब इनका व्यू ये है कि मार्केट यहाँ से उड़ेगा। अब और एक खबर यह है कि भैया देखो, सबसे पहले तो डाउ के ऊपर नजर कर लो, डाउ जो है ना वो 250 पॉइंट नीचे है, ठीक है। S and P almost neutral है, पर नस्दाक में अच्छी खासी पॉजिटिविटी देखने को मिली थी, पर डाउ जो है वो 250 पॉइंट नीचे है, ये पॉइंट नंबर वन। दूसरा पॉइंट यह है कि जो निकी है उसमें भी 230 अंकों की गिरावट देखने को मिल रही है, ठीक है। हैंगसेंग मतलब चाइना में पॉजिटिव पॉजिटिविटी है, पर यहाँ निके में कहीं ना कहीं एक नेगेटिविटी देखने को मिल रही है। तो यूएस मार्केट है, निकेई जो है उसमें कहीं ना कहीं गिरावट है। अब भैया एक चीज और है, यहाँ फिर से जो मामला है फिर से मामला बिगड़ता हुआ देखने को मिल रहा है। क्या है भाई इसमें एक्चुअली यह है कि अब जो वॉर शुरू हुआ है, ठीक है, उसमें जो हमले हो रहे हैं वो मिलिट्री के ऊपर हो रहा है, ठीक है। कुछ सोल्जर्स के ऊपर भी और कुछ खबरें निकल के आ रही कि, कि तीन से चार सोल्जर्स को भी यहाँ मार दिया है। तो ये है ना डायरेक्टली इनडायरेक्टली अब मार्केट का सारा खेल है ना फिर से यहाँ गर्म माहौल होता हुआ देखने को मिल सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ खबर ये है कि ईरान ने कहा है कि इजरायली हवाई हमलों में चार सैनिक मारे गए, पहले तीन सैनिक थे, ठीक है। अब यहाँ खबर ये निकल के आ रही है कि तीन में से चार हो गए हैं, ठीक है, तो चार सैनिक को मार दिया है। मतलब ये चीज है कि देखो अब सारा का सारा जो खेल है ना वो मिलिट्री के ऊपर जा रहा है, ठीक है। और आपको पता है मिलिट्री के ऊपर जाने वाली चीजें एक सीधा फिर से एक वॉर को चुनौती देने वाली चीजें हो जाती है, ठीक है। तो ये चीजें हैं, मतलब यहाँ अगर चार सोल्जर्स भी वहाँ घायल होते हैं तो साफ चीज है कि अब फिर से कहीं ना कहीं मामला गर्म होगा। अब यहाँ एक चीज और भी आ रही है कि आने वाले दिनों में लोगों की नजर यह है कि अब क्या ईरान जो है वो फिर से कुछ, फिर से कोई गड़बड़ करेगा, ठीक है, क्योंकि जो हमला हुआ है, ठीक है, उसका अगर कोई भी आंसर देता है, ठीक है, अगर कोई भी आंसर मिलता है उसको, तो फिर से कहीं ना कहीं मार्केट में एक नेगेटिविटी आ सकती है, ठीक है। पहले बोला था कि भैया हम न्यूक्लियर के ऊपर वार करेंगे, ठीक है, कि आपके न्यूक्लियर के ऊपर वार करेंगे। फिर भैया न्यूक्लियर के ऊपर वार की बात चली तो यूएस ने मना किया कि भाई तो हम आपके साथ नहीं रहेंगे, ठीक है। तो फिर से एक बोला कि चलो हम वहाँ नहीं करते, तेल के अड्डों पे करेंगे, तो तेल के अड्डों पर भी मना किया। अब यहाँ आप देख सकते हो सीधा मिलिट्री के ऊपर ही वॉर करना शुरू किया है, जो कि एक बड़ी नेगेटिव चीज है, क्योंकि ये चीज होती है, आप समझ लो कोई भी देश की सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट जो चीज होती है वो उसकी आर्मी होती है, और आर्मी के ऊपर अगर सीधा वार होता है, ठीक है, तो फिर उसका रिटर्न फायर भी मोस्टली बनता हुआ देखने को मिलता है हर एक देश में, ठीक है। तो अब चीजें यह है कि अब मार्केट में फिर से कहीं ना कहीं ये जो माहौल है वो फिर से गर्माता हुआ देखने को मिल सकता है, जिसकी वजह से यहाँ फिर से सारा खेल पलटता हुआ देखने को मिला है। अब यहाँ क्या है, देखो क्रूड जो है ना, क्रूड, क्रूड में गोल्ड में ये सारे के सारे जो भाव है वो फिर से यहाँ बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। अब दूसरी तरफ सवाल यह है कि अब देखो अगर आप शांत दिमाग से देखेंगे ना तो इनके पास अभी भालू के पास अगर आप पॉइंट देखें तो देखो पहला पॉइंट जो ये है कि एफ I S की सेलिंग, ठीक है, पहला तो इनकी फेवर में है, एफ I selling कर रहा है। दूसरी चीज यह है कि जो वॉर चल रहा है, ठीक है, ये भी बियर्स की फेवर में है। तीसरी चीज यह है कि जो क्वार्टर्स के जो अर्निंग है वो नेगेटिव थोड़ा है, तो वो भी बियर्स के फेवर में चलता हुआ देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब ये सारी जो चीजें हैं, अब बुल्स है ना, बुल्स, बुल्स के पास एक बड़ी चीज है और वो है डीआईआई, ठीक है, डीआईआई इनके पास एक बड़ी चीज है। और ऊपर से अब देखो यहाँ खेल यह है कि पिछले कुछ मिनटों में बुल्स ने ट्राई करी है, मतलब कुछ बड़ा गेम हुआ है। और ऑलरेडी मैंने तो प्रिडिक्ट कर दिया था 10 बजे मेरे टेलीग्राम पे भी कि भैया मार्केट को 51,000 के पास बड़े लोग पोजीशन बना रहे हैं और देखते ही देखते 600 पॉइंट मार्केट को रिबाउंड करवाया गया है। तो अब सवाल ये रहेगा कि अब इस लेवल के ऊपर क्या कोई रिटेल को फंसाने की साजिश हो रही है, ठीक है, कोई बड़ी गिरावट की बातें करके कहीं एफ I S जो है फिर से कोई ऐसा गेम प्लान ना कर दे कि मार्केट को बाउंस करवा दे, रिटेल के ऐसा ट्रिगर करवा दे और उसके बाद गिराए, ठीक है। दूसरी तरफ एक बड़ी जो चीज है वो है रिलायंस का बोनस शेयर रिकॉर्ड डेट, जिसका इफेक्ट मंडे को देखने को मिलेगा, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि आपको पता है रिलायंस एक बड़ा हाथी है निफ्टी का, और अगर हाथी जो है ना, हाथी हिलेगा तो भैया निफ्टी भी हिलेगा, ठीक है। अब इसका जो डेट है, ठीक है, वो है 28 अक्टूबर, मतलब कल के ट्रेडिंग सेशन में इसकी रिकॉर्ड डेट है। तो इसमें रिलायंस में भी जो मोमेंटम है, अगर वो मोमेंटम देखने को मिलता है तो उसके ऊपर भी हमें नजर करनी पड़ेगी, क्योंकि उसका इफेक्ट साफ हमें और निफ्टी में देखने को मिल सकता है। तो देखो सारी चीजें जो है ना वो एक चीज पर इशारा कर रही है, क्या है अगर आप देखें तो देखो पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन में अगर आप देखेंगे ना, लास्ट में जिस तरीके से मार्केट फॉल हो रहा था उसके बाद एक अचानक यहाँ एक हैमर बनाया, ठीक है, क्या बनाया? हैमर बनाया। अब हैमर का काम क्या होता है, जो लोग मेरे से जुड़े हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, उनको पता है कि ये एक रिवर्सल पैटर्न है। मतलब मार्केट को रिवर्स करवाने से पहले इस टाइप के स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। जो लोग सीखे हैं ना उनको पता है, बिल्कुल फ्री में सिखाया था ये सब चीजें, ठीक है। यहाँ भी आप देख सकते हो रिवर्सल पैटर्न था, ठीक है। तो बार बार नीचे की साइड रिवर्सल पैटर्न बन रहे थे और यहाँ से मार्केट को एक रिवर्स करवाया गया है। तो क्या ये जो बड़ी कैंडल्स बनी है इसमें कोई एफआईआई जो है, एफआईआई की कोई प्लानिंग है? ये बड़ी चीज है, ठीक है। कोई प्लान है बड़ा कि भैया रिटेल को दिखाए कि यहाँ से मार्केट उड़ेगा, इसमें रिटेल को एंट्री करवाए, उसके बाद यहाँ इन लोगों के एसएल बनवाए और एसएल बनवाने के बाद वहाँ से चौबीस हजार के लेवल को कटवाए ताकि एक प्रेशर माउंट हो। अब सारे जो सवाल है ना उसके जवाब भी आपको मिल जाएँगे, डोंट वरी. पर आप देख सकते हो दोनों इंडेक्स में ये चीजें देखने को मिली है, एक सडन शूटअप देखने को मिला है। ये एक बड़ी चीज है क्योंकि फॉल के बाद यहाँ आप देखें, फॉल के बाद यहाँ से एक शूटअप आया है, ठीक है। तो ये जो शूटअप है ना, इस शूटअप में किसने पार्टिसिपेशन किया है, सारा कुछ चीजें डिस्कस करने वाले हैं। कल के ट्रेडिंग सेशन के कुछ लेवल्स हैं, वो लेवल्स भी मैं डिस्कस करने वाला हूँ, तो शांति से बने रहेगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट कर दूं कि यहाँ तक देख लिया है तो लाइक जरूर कर देना। अब वीडियो शुरू करता है, लेवल्स के बारे में बात करें उससे पहले मैं एक आपको चीज बता देता हूँ। देखो यहाँ आप देख सकते हो कितने बजे मैंने बताया था, एक बज के, ठीक है, एक बजे मैंने आपको एक चीज बताई थी। देखो ये मेरा ओरिजिनल चैनल है, पहले बता देता हूँ, जिसका ऑफिशियल चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। टेलीग्राम पर ये चीजें सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि वहां मेरा चैनल नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। तो फिर आप गलत चैनल पे जुड़ जाओगे। तो ओरिजिनल चैनल से ऑफिशियल चैनल से जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया है वहीं से जुड़ना है। अब देखो मैंने आपको एक चीज बताई थी कि मजे की बात यह है कि मेरे सिस्टम में अभी जो डाटा दिख रहा है ना उसके हिसाब से banknifty में लास्ट कुछ मिनटों में 51,000 के ऊपर अभी भी बुल्स पोजीशन बना रहा है, डीप ओटीएम स्ट्राइक पर चल रहा है। कब बताया था? एक बज के दस मिनट के ऊपर, जब मार्केट उसके 600 पॉइंट नीचे था तब, ठीक है। मतलब ऑलमोस्ट आप समझ लीजिए 50,400 के पास मार्केट खड़ा था तब मैंने आपको ये चीज बताई थी। उसके बाद ठीक है, मैंने आपको बताया था कि या तो रिटेल को कोई माल चिपका रहा है, नीचे की साइड को कोई माल चिपकाने की चीजें चल रही है, और ठीक एग्जैक्टली वही हुआ। उसके बाद मैंने साढ़े तीन बजे अपडेट किया टेलीग्राम पे, कि देखो एक बजे वाला जो खेल है वो अब समझ में आया। वो जो एक बजे अचानक ऑर्डर लगे 51,000 के ऊपर, वो क्यों लगे? अभी आप बाजार देखो किधर खड़ा कर दिया 50,900 के पास। आपने देखा होगा वहां जो सडन मोमेंटम आया ना वो पचास नौ सौ तक मार्केट आ चुका था। मतलब वहां सिर्फ चीजें साफ थी, पचास हजार चार सौ के पास जब मार्केट खड़ा था, ठीक है, तब कोई बड़ा प्लेयर 51,000 के ऊपर पोजीशन बना रहा था। कितना पॉइंट दूर? 600 पॉइंट दूर वहां पोजीशन बनना स्टार्ट हो चुकी थी, ठीक है। उसके बाद यहाँ रिटेल को एंट्री करवाई शॉर्टिंग के लिए कि भैया मार्केट गिरेगा। जैसे ही रिटेल ने एंट्री मारी, मार्केट को पलट दिया गया ताकि उनके एसएल जो है वो एसएल ट्रिगर हुआ और ये जो प्राइस था वो आउट द मनी था, ओटीएम था, वो फिर से एटीएम आ गया, ठीक है, एट द मनी हो गया और भाई साहब बड़े प्लेयर ने पैसा अच्छे से कमा के निकल लिया। अब पूरा रिटेल जो था ना, रिटेल पूरे दिन वेट करता रहा, बड़े प्लेयर ने सिर्फ और सिर्फ 15 से बीस मिनट का खेल किया, बात खत्म। मैंने ये चीज आपको पहले प्रिडिक्ट कर दी थी, कितने बजे आप देख सकते हो, 10 बजे प्रिडिक्ट कर दी थी, ठीक है। 10 बजे मैंने आपको बताया था कि यहाँ निफ्टी में कुछ गड़बड़ चल रही है, banknifty में कुछ गड़बड़ चल रही है, यहाँ 51,000 के ऊपर डाटा बनना स्टार्ट हुआ है, बड़ा प्लेयर वहां पोजीशन बनाने की ट्राई कर रहा है। देखो ये सारी नॉलेज जो होती है वो बिल्कुल फ्री रहती है, ठीक है। मेरा कोई भी पर्सनल टेलीग्राम चैनल जो है पेड का कोई भी नहीं है, कोई कोर्स नहीं है, ठीक है, कोई भी प्रीमियम सर्विस नहीं है, ठीक है, कोई भी चीज़ बेची नहीं जाती, जो भी है ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल के ऊपर फ्री में मिलता है, ठीक है। तो ओरिजिनल से ही जुड़ना, वरना फिर फेक से जुड़ गए किसी और से तो भैया हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। अब सीधा चलता है चार्ट पे। अब देखिए हम आ गए हैं निफ्टी के चार्ट पे। सबसे पहली चीज तो यह है कि देखो निफ्टी में ये जो स्ट्रक्चर है ना, ठीक है, ये स्ट्रक्चर तो ऑलरेडी हमने डिस्कस कर ही लिया है, ज्यादा कुछ इसमें टाइम नहीं लेंगे। पर मैं यहाँ एक चीज बताना चाहता हूँ, हर बार बताया हूँ और इस बार भी बता रहा हूँ, ठीक है, कि ये अब जिस तरीके से मार्केट खड़ा है, जिस लेवल के ऊपर खड़ा है ना, देखो ये जो रेंज बनी है ना, ये रेंज के ऊपर थोड़ा ध्यान देना है हमें, ठीक है, चौबीस हजार के आसपास, क्योंकि यहाँ बुल्स ट्राई तो करेंगे होल्ड करने की। अगर मार्केट इसके नीचे जाता है ना तो फिर यहाँ से एक ट्रेंड लाइन निकल के आ रहा है, वो इस रेंज के आसपास आ रहा है, ठीक है। मार्केट यहाँ बार बार इस ट्रेंड लाइन को डेली टाइम फ्रेम के ऊपर फॉलो कर रहा था, एक रेजिस्टेंस एरिया था, फिर मार्केट ने अच्छा सा ब्रेकआउट दिया, यहाँ से एक इतना खासा मूव आया, ठीक है। मतलब ऑलमोस्ट इसको ब्रेकआउट करने के बाद 23,500 से यहाँ 26,000 की जर्नी देखने को मिली है। मतलब ऑलमोस्ट आप समझ रहे हो कि 3,000 पॉइंट निफ्टी में मोमेंटम आया इस लेवल के ऊपर से, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर से। अब मार्केट फिर से।